पिग स्क्रीन में आपका स्वागत है 1947 में मिली आजादी को भीक में मिली आजादी बता कर लोगों के निशाने पर आई कंगनारा नौत फिर चर्चाओं में हैं शनिवार को उन्होंने पूछा 1947 में कौन सी लडाई लड़ी गई थी उन्होंने कहा कि अगर कोई उनके सवाल का जवाब दे सके तो वे अपना पदमश्री सम्मान लटा देंगी और माफी भी मांगेंगी 34 वर्षिय अभिनेतरी ने इंस्टाग्राम पर कई सवाल उठाते हुए विवाजन और महात्मा गांधी का भी जिक्र किया उन्होंने आरोप लगाया कि महात्मा गांधी ने भगत सिंग को मरने दिया और शुभास संद्रबोस का समर्थन नहीं किया उन्होंने बाल गंगाधर तिलग अर्विन घोश और विपिन चंद्रपाल समेथ कई सतंतरता सेनानियों का जिक्र करते हुए एक किताब का आंच भी साजा किया और कहा कि वे 1957 की सतंतरता के लिए सामूहिक लड़ाई के बारे में जानती है लेकिन 1947 की लड़ाई के बारे में कुछ नहीं जानती कंगना की इंस्टाग्राम पोस्ट सिर्फ सही विवरन देने के लिए 1857 सतंतरता के लिए पहली सामूहिक लड़ाई थी और सुबास, चंद्रबोस, रानी लक्षमीबाई और वीर सावरकरजी जैसे महान लोगों ने अपना योगदान दिया 1857 में मुझे पता है लेकिन 1947 में कौन सा युद हुआ था मुझे पता नहीं है राश्टवात का उदै हुआ, साथ ही दक्षनापंत का भी लेकिन उनकी अकाल मुरत्यू क्यों हुई और गांधी ने भगत सिंग को क्यों मरने दिया नेता बॉस को क्यों मारा गया और उन्हें गांधी जी का समर्थन कभी नहीं मिला विवाजन की रेखा एक श्वेत आदमी द्वारा क्यों खीची गई थी आजादी का जश्न मनाने के बजाए भारतियों ने एक दूसरे को क्यों मारा कुछ जवाब जो मैं मांग रही हूँ किर्पया मुझे ये जवाब खोजने में मदद करें ब्रीटीश ने हमें जी भरकर लूटा आई एने द्वारा एक छोटी सी लडाई से हमें भी आजादी मिल जाती है और बोस प्रदानमंत्री हो सकते थे जब दक्षरपंथी लड़ने और आजादी लेने के लिए तैयार थे तो उसे आजादी को कांग्रेस के भीक के कटोरे में क्यों रखा गया क्या कोई मुझे समझाने में मदद कर सकता है अगर मुझे सवालों के जवाब खोजने में मदद करता है और ये साबित कर सकता है कि मैंने शहिदों और सतनतरता सेनानियों का अपमान किया है तो मैं अपना पदमशिरी वापस कर दूँगी भीक में मिली आजादी इस बयान के बाद राजनेतिक पार्टियों के नेता इतिहासकार शिक्षित वादी शमेश तमाम लोगों ने उनका पदमश्री वापस करने की मांग की थी एक्टरस ने अपने बयान के उस हिस्से को भी स्पस्ट किया जहां उन्होंने कहा कि देश ने 2014 में सुतंतरता प्राप्त की उन्होंने कहा जहां तक 2014 में आजादी का सम्मंध है मैंने विशेश रूप से कहा था कि बहुत थिक आजादी हमारे पास हो सकती है लेकिन भारत की चेतना और विवेक 2014 में मुक्त हुआ एक मरत सब्वता जीवी थोटी और अपने पंक को फटफडाए अब उची उडान भर रही है तो गाइस क्या कहना है आपको कंगना रनौत के लिए प्लीज हमें कमेंट बॉक्स में बताएं और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो हमारी इस वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर करें और साथ ही साथ सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रह ये बिग स्क्रीन